कुढ़नी में हो रहे उपचुनाव को लेकर सभी पार्टियों ने अपना कमर कस लिया है और कल JDU ने अपने प्रत्याशी के नामों की घोषणा कर दी है। JDU के तरफ से मनोज कुशवाहा जो है वो चुनाव लड़ने जा रहे हैं, या यूं कहें कि महागठबंधन के तरफ से मनोज कुशवाहा उम्मीदवार होंगे। अब भाजपा और mukesh sahani अपना उम्मीदवार का नाम का घोषणा करेंगे। mukesh sahani आज शाम को देर शाम अपने उम्मीदवार के नाम की घोषणा करेंगे। बता दें कि mukesh sahani कुढ़नी में जाकर पूरा सर्वे कर चुके हैं। कुढ़नी के लोगों से मिलकर उनसे बात करके कि आपके बीच में से किसी एक को अगर उम्मीदवार बनाना हो तो मैं किसे उम्मीदवार बनाऊंगा। कल mukesh sahani ने यादव के बस्ती, मुसलमान के बस्ती और निषाद समाज के लोगों के बीच में जाकर उनसे बातें की और फिर ये पता किया कि आप में से किसको उम्मीदवार बनाया जाए। और अब फाइनल हो गया है, mukesh sahani अपने उम्मीदवार के नाम की घोषणा करेंगे और कुढ़नी में भाजपा को टक्कर देंगे। जी हाँ, JDU को नहीं बल्कि भाजपा को टक्कर देंगे। इसलिए mukesh sahani ऐसा प्रत्याशी उतारेंगे जो भाजपा को टक्कर दे सके। और भाजपा भी इसलिए अभी तक रुकी हुई है कि जब mukesh sahani अपने उम्मीदवार के नाम की घोषणा कर देंगे उसके बाद भाजपा अपने उम्मीदवार के नाम की घोषणा करेगा। mukesh sahani लगातार भाजपा को डैमेज कर रहे हैं। शुरू से अगर देखें तो चाहे बोचहा की आप बात कर ले, मोकामा की बात कर ले, गोपालगंज की बात कर ले, अब कुढ़नी में हो रहे उपचुनाव में भाजपा को ये डर है कि mukesh sahani उन्हें डैमेज ना कर दे। इसलिए भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष अपने सोशल मीडिया के माध्यम से लगातार mukesh sahani पर हमले कर रहे हैं। आपने देखा होगा किस तरीके से संजय जायसवाल ने ये पोस्ट लिखा था अपने सोशल मीडिया पर कि अब महागठबंधन में गिड़गिड़ाने की प्रक्रिया जो है वो शुरू होगी। नीतीश कुमार तेजस्वी के सामने गिड़गिड़ाएंगे, mukesh sahani nitish kumar के सामने गिड़गिड़ाएंगे और कहेंगे कि देखिए कैसे आपके कहने पर हमने भाजपा को डैमेज किया था। और उसके बाद जब सब कुछ हो जाएगा तो mukesh sahani 4 से 5 खोखा लेकर भाजपा को हराने में लग जाएंगे और भाजपा के विरोधी दलों को मजबूत करने में लग जाएंगे। अब कल संजय जायसवाल ने ये पोस्ट डाला था कि mukesh sahani को लगता है कि वो भाजपा को हरा देंगे, ऐसा संभव नहीं है। अब देखने वाली बात यह है कि mukesh sahani जब आप अपने प्रत्याशी के नाम की घोषणा करेंगे तो वो कौन सा होगा, किस समाज से होगा, क्या मुसलमान होगा या फिर यादव होगा या फिर निषाद समाज से होगा। लगातार mukesh sahani कुढ़नी में सर्वे कर रहे हैं, अपने कार्यकर्ताओं को वहां पर उन्होंने मजबूत कर दिया है और लक्ष्य एक ही है, या तो जीतना है या फिर भाजपा को जीतने नहीं देना है। लक्ष्य एक ही है कि mukesh sahani अपना उम्मीदवार इस शर्त पर उतार रहे हैं कि या तो आपको जीतना है या फिर अगर आपको लगे कि आप नहीं जीत सकते हैं तो JDU को जिता दीजिएगा, भाजपा को जीतने मत दीजिएगा। क्योंकि लगातार जिस तरीके से आपने देखा होगा कि बोचहा उपचुनाव से पहले मुकेश सहनी के तीन विधायक थे, मुकेश सहनी मंत्री थे और उनके तीनों विधायकों को तोड़ लिया गया, उनको मंत्री पद से हटवा दिया गया, क्योंकि लगातार मुकेश सहनी यूपी में जाकर भाजपा के खिलाफ चुनाव प्रचार कर रहे थे, झारखंड में जाकर भाजपा के खिलाफ चुनाव प्रचार कर रहे थे। तो ऐसे में भाजपा ने कहा था कि अगर आप यूपी में हमारे विरोध में खड़े हैं तो बिहार में आपका रास्ता रोक दिया जाएगा, और हुआ भी वैसे, उनके तीन विधायकों को तोड़ लिया गया और मुकेश सहनी इसी का बदला हर उपचुनाव में लेते हैं। आपको याद होगा कि बिहार में घूम घूम कर मुकेश सहनी ये कह रहे थे कि चाहे कुछ भी हो जाए भाजपा को हम कहीं से जीतने नहीं देंगे किसी भी उपचुनाव में। गोपालगंज में आपने देखा भाजपा तो जीत गई, लेकिन वोट मार्जिन बहुत कम हो गया। 2020 में पैंतीस हजार वोट मार्जिन था और इस बार उपचुनाव में महज बाईस हजार वोट मार्जिन। अब देखने वाली बात यह है कि मुकेश सहनी अपने प्रत्याशी जब उतारेंगे तो कितना मजबूत होगा, क्या कुढ़नी में से ही कोई आम व्यक्ति होगा उसे उतारेंगे या फिर कोई मजबूत प्रत्याशी होगा, कोई किसी पार्टी का बागी प्रत्याशी होगा, ये भी देखने वाली बात होगी, क्योंकि बोचहा में राजद के बागी प्रत्याशी को मुकेश सहनी ने अपना उम्मीदवार बनाया था। अब देखने वाली बात यह है कि क्या भाजपा के किसी बागी प्रत्याशी को मुकेश सहनी अपना उम्मीदवार बनाएंगे। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.